Hey guys, good evening, welcome back to my channel. और अभी रात के आठ बज रहे हैं और मैं जस्ट अभी रेडी हूँ, आप देख सकते हैं। और मैंने ग्रीन कलर का इस ड्रेस से मैचिंग इयररिंग्स लगाया और सामने बैठा है स्पर्श, तो वो बोल रहा है। और मैं वही वाला गले में का डाली हूँ जो मैं बर्थडे के दिन डाली थी। और मैं रेडी हूँ, हमें जाना है अभी पार्टी में। तो ये आ गए हैं, लेकिन ये फिर अभी कहीं गए हुए हैं, तो अभी पाँच मिनट में आएंगे। मैं रेडी हो गई हूँ, स्पर्श भी रेडी हो गया है। तो मैं आपको अपना ड्रेस दिखा दे रही हूँ। ये रहा मेरा ड्रेस, लॉन्ग लॉन्ग कुर्ती है और इसका जो बाजू है ये क्वार्टर बाजू है। और मैंने इस हैंड में देखिए ये मैं डाली हूँ थोड़ी सी चूड़ी जो मेटल में है, मल्टी कलर है, तो इस ड्रेस पे मैच भी कर रहा है। और एक्चुअली मैं इयररिंग्स ना दूसरा डाली थी, लेकिन अभी मेरे को याद है कि ये वाला इयररिंग्स भी मेरे पास है, तो मैंने फिर इसका मैचिंग लाया क्योंकि इसमें ग्रीन कलर इसमें है, तो इस पर ज़्यादा ग्रेस आता है ये वाला इयररिंग्स डालने पे। और एक्चुअली यहाँ का कबर्ड खुला हुआ है, तो बस अभी हम निकलेंगे। और अभी मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आज का जो ब्लॉग था मॉर्निंग से स्टार्ट करी थी, इवनिंग में मैं एंड कर दी थी, लेकिन मैं सोच रही हूँ ये वाला जो ब्लॉग है मैं ये कल इसी को कंटिन्यू करूँगी।
तो यहाँ पे हम लोग अभी पहुँचे हैं और एक्चुअली ज़्यादा टाइम नहीं लगा है हमें आने में, थोड़ा सा टाइम लगा है। तो यहाँ स्पर्श है, स्पर्श आगे आगे भाग रहा है और यहाँ है हनी।
तो यहाँ जो दोनों बेबी के बर्थडे था ना, वो दोनों ट्विंस हैं और एकदम सेम मैचिंग कपड़े वो दोनों डाले हुए थे और बहुत ही क्यूट लग रहे थे। और इस टाइम पे मैं इधर दूसरे साइड में आ गई हूँ। मैं सोची कि चलो थोड़े से फ़ोटो वगैरह हम लोग क्लिक करवा रहे थे इधर, आ, तो यहाँ पे मैं सोची कि चलो इधर का थोड़ा सा मैं शूट कर लेती हूँ। और ये भी इधर खड़े हैं साइड में फ़ोटो। मैं अपनी फ्रेंड के साथ इधर आई थी फ़ोटो क्लिक करवाने के लिए, क्योंकि यहाँ का बैकग्राउंड बहुत ही अच्छा लग रहा था, जैसे विलेज में होता है ना उसी टाइप से यहाँ पे। और यहाँ देखिए फ़िश फ़िश है, बहुत ही प्यारी लग रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं इसका भी साथ में शूट कर लेती हूँ। तो ये बहुत ही कलरफुल फ़िश है, बहुत सारे कलर हैं। तो जितने भी इसमें फ़िश हैं ना एक्वेरियम में सब अलग अलग हैं और इतना अच्छा सामने से देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा था। और ये देखिए वाइट वाली फ़िश आ गई। और फिलहाल हम लोग डिनर वगैरह करने के बाद हम लोग अब निकल गए हैं वहाँ से, होटल से हम लोग निकल गए हैं। तो यहाँ स्पर्श आगे आगे जा रहे हैं और बस हम लोग अब बाहर ही निकल गए हैं। उसके बाद हम घर जाएंगे क्योंकि रात के साढ़े दस हो चुके हैं, तो अभी टाइम भी नहीं है। और यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम है, दूसरे दिन का मॉर्निंग का टाइम का फिर से मैं स्टार्ट करी हूँ ब्लॉग। और यहाँ मैं कर रही हूँ क्लीनिंग, पोछा लगा रही हूँ। झाड़ू में लगाने के बाद अभी मैं फ़िलहाल अभी पोछा लगा रही हूँ। तो यहाँ पे स्पर्श के पापा उसको पढ़ा रहे हैं और वो इनके साथ बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि वो बदमाशी भी कर रहा है और ये बॉडी बॉडी पार्ट्स पूछ रही है, तो थोड़ा सा जंपिंग कर रहा है, कुछ बता रहा है और ये डांट भी रहे हैं कि आप बताओ क्या क्या बॉडी पार्ट्स। तो देखिए वो कैसे कर रहा है।
Morning guys, welcome back. और अभी मॉर्निंग के साढ़े दस हो रहे हैं, पौने ग्यारह हो रहा है अभी। और ये वाला जो ब्लॉग है ना ये कल का ही है। कल नाइट में मैं स्टार्ट की थी जब मैं पार्टी में जा रही थी, उसी टाइम पे स्टार्ट की थी और आज मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। और मॉर्निंग में मैंने थोड़ा बहुत जो डस्ट क्लीनिंग का दिखाया था, झाड़ू पोछा वगैरह जो मैं लगा रही थी उसका मैंने शूट किया था। अभी हम लोग ब्रेकफास्ट में वही ड्राई फ्रूट्स वगैरह होता है ना, चाय लिए थे, ब्रेड लिए थे, हम ब्रेकफास्ट कर लिए हैं। और अभी मैं बनाने जा रही थी लंच। तो ब्रेकफास्ट आज का थोड़ा सा, अगर हम ब्रेकफास्ट आज संडे को करते हैं ना तो काफ़ी हल्का वो करते हैं, ज़्यादा नहीं करते हैं, ज़्यादा हैवी नाश्ता हमारा नहीं होता है संडे का, क्योंकि लंच हम थोड़ा हैवी करते हैं। उसके बाद इवनिंग में थोड़ा स्नैक्स वगैरह हो जाता है। तो यहाँ पे दिख रहा होगा स्पर्श दीवार पे सारा कुछ लिख रखा है, तो वो आपको दिख रहा होगा, जिसमें अभी नहा ली हूँ। जो काम थे मॉर्निंग टाइम में कर ली, लेकिन हाँ अभी किचन में मुझे जाना है लंच बनाने के लिए। तो मैं आज लंच में बनाऊंगी पनीर की भुर्जी और रोटी, क्योंकि हनी जो है ना वो उनकी आज पार्टी है तो वो जा रहे हैं पार्टी में, कि ऑफिस की तरफ से पार्टी है, तो वो चंडीगढ़ में ही कहीं पे है पार्टी। और मैं अभी इयररिंग्स नहीं डाली हूँ क्योंकि कल मैं नाइट में गई थी ना, तो आप जानते हो कि मैं कहीं जाती हूँ तो मैं आर्टिफिशियल इयररिंग्स डाल लेती हूँ, तो इसी वजह से मैं अभी खोल रखी हूँ। तो मैं अभी डालूंगी गोल्ड वाली, ऐसे बस गोल्ड वाला जो मेरा है ना ऐसे बस फंसा लेती हूँ, इसलिए निकालने और ज़्यादा उसको मतलब पहनने और निकालने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, बस ऐसे फंसा लेना होता है। तो चलिए अभी मैं किचन में चलती हूँ क्योंकि ये चले गए हैं अभी पार्टी में, ये चले गए हैं स्पर्श और मैं हूँ। तो स्पर्श को भी मैं थोड़ा सा ना उसको मैं पेपर से कुछ फोल्ड वोल्ड करने को बता के गई थी कि ऐसे फोल्ड करना ऐसे फोल्ड करना, तो वो कर रहा था। और चलिए फिर चलते हैं किचन में, चलिए बना लेती हूँ पनीर की भुर्जी रोटी। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ अभी किचन में और मैं बनाने जा रही हूँ पनीर की भुर्जी। तो उसके लिए मैं यहाँ प्याज और लहसुन को चॉप कर ली हूँ इस चॉपर में। आ, और उसके बाद ये पनीर जो है ये होममेड पनीर है, मैं इसको कल निकाली थी, इसलिए कैमरा ना अच्छे से कैप्चर नहीं कर रहा। तो इस पनीर को मैं कल निकाली थी, देखिए इतना सा है, इतना में मैं और इस पर ईजिली हम खा लेंगे, बहुत आराम से खा लेंगे। तो इधर से थोड़ा सा ये ख़राब हो गया लेकिन इधर से ठीक है। तो बस पनीर की भुर्जी बनानी थी, पहले ही मैंने डिसाइड कर लिया था, इसी वजह से इसको मैंने ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं किया पनीर बनाने में। यहाँ कढ़ाई रख दी, उसमें डालूंगी मिर्च, जीरा, साबुत जीरा डालूंगी, मिर्च डालूंगी, मस्टर्ड ऑयल डालूंगी। उसके बाद ये जो मैंने प्याज को चॉप करके रखा है, तो ऐसे मैं पनीर की भुर्जी की रेसिपी आप लोगों के साथ बहुत बार मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो चलिए अभी मैं बना।
तो यहाँ पे मैं कढ़ाई रख दी हूँ गर्म होने के लिए। और एक्चुअली इनका भी कॉल आ गया था तो इनसे बात हुई, तो ये बोलते हैं कि वही पूछे कि क्या बना रही हूँ। मैं बोली सिंपल सा पनीर की भुर्जी बना रही हूँ। और एक्चुअली क्या है ना, इनको पनीर की भुर्जी बहुत पसंद है। हाँ, तो बोलते हैं कि मैं जिस दिन घर पे नहीं उस दिन बना रही हूँ। <laughs> तो मैं बोली ऐसा नहीं है, आ, मैं तो मेरा बस चलता तो मैं तो खिचड़ी बना के खा लेती आज। तो यही सब बातें हुई इनसे फ़ोन पर, तो हंसी भी आ रही थी। मैं बोली कि सिंपल सा तो खाना है, पनीर की भुर्जी कौन सा स्पेशल है।
बट इनको क्या है ना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसी वजह से ये ऐसे बोल रहे थे कि मैं नहीं हूँ, इसी वजह से अच्छे अच्छे खाने बना के खा रही हूँ। और यहाँ मैं ऑयल में डाल दी हूँ थोड़ा सा जीरा और मैं थोड़ा सा मेथी डाली हूँ। और उसके बाद ये जब गर्म हो जाएगा तो ये मैंने जो प्याज को चॉप करके रखा है इसको मैं डाली हूँ। और ये रेसिपी मैं बहुत बार आप लोग से शेयर करी हूँ। तो ये प्याज डाल के और मैं भून लूँगी, फटाफट भून लूँगी। थोड़ा सा कलर जब चेंज होगा, इसको ढक के मुझे पकाना है। और मैंने ऑयल बहुत ही कम डाला है, तो थोड़ा जब ऑयल कम डालो तो थोड़ा सा ज़्यादा ढक के पकाना पड़ता है। और यहाँ पे मैं टमाटर को चॉप कर ले रही हूँ इसी चॉपर में, क्योंकि काफ़ी अच्छे से बारीक हो जाता है ना। तो प्याज अगर हम ऑयल नहीं डालते हैं ना तो उससे भी बहुत ही अच्छे से टमा प्याज वगैरह सब कुछ पक जाता है। तो ये देखिए टमाटर चॉप हो गया और मैं इसको इसमें डाल के और पका लूँगी और मुझे ढक के पकाना होगा। और यहाँ मैं थोड़ा सा ट्राइपॉड सेट कर रही हूँ क्योंकि कभी कभी इधर उधर हो जाता है। और ये टमाटर डाल के मैं भून रही हूँ टमाटर को। और उसके बाद मैं इसमें नमक डाल दे रही हूँ, क्योंकि नमक डाल के और फिर पकाऊंगी तो ये बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा पानी भी थोड़ा छोड़ देता है, तो मसाला भूनने में प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं मसाला निकाल रही हूँ, जो स्पाइस बॉक्स है उसमें मैं कुछ मसाले रखती हूँ। एक्चुअली मैं इसमें साबुत मसाले ज़्यादा रखती हूँ, तो मैं और जीरा पाउडर इसमें है तो इसी में से मैं डाली हूँ कढ़ाई में जीरा पाउडर थोड़ा सा। और फिर मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर मैं थोड़ा सा पनीर की भुर्जी में डालती हूँ, ज़्यादा मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि ज़्यादा फिर येलो कलर आ जाता है। और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। और मैं ज़्यादा कुछ मसाला, गरम मसाला वगैरह भी डालती हैं, लेकिन मैं नहीं डालती हूँ, ऐसे ही मैं पका लूँगी। और यहाँ देखिए मैं पनीर जो वो कद्दूकस करके रखी थी, आ, मतलब चाकू से, और उसके बाद हाथ से थोड़ा सा मैंने मैश किया था इसको, तो उसके बाद मैं इसमें इसको मिक्स कर लूँगी। बहुत ही प्रॉपर मिलाना है क्योंकि सब मसाले भी मिक्स करने हैं। और उसके बाद मैं थोड़ी देर ढक के इसको पकाऊंगी तो सारे जो मसाले हैं इसमें मिल जाएंगे। और इसके बाद मैं ढक दे रही हूँ और थोड़े टाइम में मेरा पनीर भुर्जी रेडी हो जाएगा।
तो हम लोग अभी कर रहे हैं लंच। स्पर्श को मैं पहले से ही रोटी बना दी थी, पनीर की भुर्जी और रोटी। पहले जब रोटी बनाई ना तो इसको भूख लगी थी तो मैंने इसको दे दिया। और फिर मैं भी यहाँ पे लेके बैठी हूँ और मैं ली हूँ थोड़ा सा दही। आ, मैं रायता नहीं बनाई हूँ, प्लेन दही ली हूँ। अभी मैं फ्रिज से निकाल के लाई हूँ, ठंडा ठंडा है। और बाहर बहुत तेज इस टाइम में बारिश हो रही है। पता है जब बारिश होती है बिजली कड़कता है तो मुझे डर भी लगता है। तो फिलहाल अभी हम लोग लंच कर लेते हैं और इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। और देखिए स्पर्श कैसे खा रहा है, दोनों हाथों से ऐसे तोड़ तोड़ के खाता है ना। खाओ खाओ, और सब्जी दूँ।
तो हम लोग लंच कर लेते हैं और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ कि साढ़े बारह हो चुके हैं अभी टाइम। और आप लोग बताना कि मेरे ब्लॉग्स आप लोगों को कैसे लगते हैं और कैसे लगते हैं आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और आप अगर आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अच्छी लगी मेरी ब्लॉग्स तो प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। तो फ्रेंड्स चलिए मिलती हूँ अब आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में और आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि ब्लॉग्स आप लोगों को कैसा लगा। So bye, take care, love you.